हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Sri Aurobindo की फिलॉसफी को डिस्कस करेंगे। हम जो भी मेजर टॉपिक्स हैं, internal yoga, mind, super mind, evolution, involution, ये सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। Sri Aurobindo एक पोएट थे, एक योगी थे, एक रिफॉर्मर थे, फ्रीडम फाइटर थे, एडिटर थे, पोएट थे। उन्होंने बहुत सारे रोल प्ले किए इस लाइफ में, ठीक है। वो एक अखबार आता था जब इंडियन नेशनल मूवमेंट चल रहा था, उस समय एक वंदे मातरम नाम का अखबार आता था, उसके वो एडिटर भी रहे और वो एक्टिवली उन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपे-, पार्टिसिपेशन किया। और उसका एक रीज़न था कि वो काफ़ी, अ, इन्फ्लुएंशियल लीडर थे, अ, और उनका काफ़ी दबदबा था इंडियन मूवमेंट में, पॉलिटिक्स में, जो, अ, ब्रिटिश के अगेंस्ट जो मूवमेंट चल रहा था उसमें उनका काफ़ी बड़ा ओहदा था। और उसका रीज़न ये भी था कि वो एक बहुत इन्फ्लुएंशियल फैमिली से थे और उनके जो, उनके जो फादर थे वो एक सर्जन थे, असिस्टेंट सर्जन या कुछ थे, और उनका जो ओरिएंटेशन था उनके फादर का वो ब्रिटिश की तरफ जाता था। उनको लगता था कि जो ब्रिटिश कल्चर है वो सुपीरियर है और इसीलिए उन्होंने अपने बच्चों को ब्रिटिश जो स्कूल से वहाँ पढ़ने भेजा, उनको इंग्लिश की एजुकेशन दी ज़्यादा। उनकी बहुत पढ़ाई ब्रिटिश, ब्रिटेन में भी हुई थी और इवेंचुअली उन्होंने सिविल सर्विसेज ज्वाइन की और उनकी ट्रेनिंग के लिए लंदन गए। जब वापस आए तो उन्होंने बड़ौदा जो कॉन्स्टिट्यूएंसी या जो भी आप बोल सकते हैं उनकी जो उस समय की थी, उसमें वो civil service, as a civil service officer उन्होंने ज्वाइन किया। लेकिन बाद में वो इंडियन नेशनल मूवमेंट से जुड़ गए, इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक पार्ट बन गए और 1910 तक वो एक एक्टिवली उन्होंने इन सब में पार्टिसिपेशन किया। 1908 में एक अलीपुर कॉन्स्पिरेसी करके, अ, हिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो एक बहुत बड़ा चैप्टर है, अ, जो जिन्होंने एक टर्निंग पॉइंट हुआ था और वंदे भारत को एक हमारा काइंड ऑफ लाइक एक मंत्र बना दिया था इंडियन फ्रीडम फाइट में। ये क्या हुआ था कि जो खुदीराम बोस थे उनको, अ, जो किंग्सफोर्ड नाम के एक गवर्नर थे उनको मारना था और उनकी जगह उन्होंने उनके बीवी और बच्ची को गलती से उनके, अ, उनके जो उनका व्हीकल था उसमें बम फोड़ दिया था, जिससे उनकी डेथ हो गई थी और उनका केस चला और ये केस नेशनल लेवल पे काफ़ी हाईलाइट हुआ और जो वंदे भारत का जो स्लोगन था यहाँ से बहुत फेमस हुआ।
अरबिंदो इस केस में काफ़ी बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे थे और उनको भी इस केस में एक एक्यूज की तरह प्रेजेंट किया गया, लेकिन उनके खिलाफ कुछ सबूत नहीं मिले और उन्हें अल्टीमेटली जाने दिया गया, लेकिन वो कुछ समय तक अलीपुर जेल में थे। ये जो टाइम था जो जो उन्होंने जेल में बिताया, ये उनके लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हुआ, क्योंकि उन्होंने इस पर्टिकुलर जो अपना उनका एंडेवर चल रहा था कि इंडियन नेशनल मूवमेंट से, उन्होंने बोला कि जो लाइफ का पर्पस है वो स्पिरिचुअली इवॉल्व होना है, आपको स्पिरिचुअली इवॉल्व होना है, और वो इस स्पिरिचुअल रिफॉर्म की तरफ मुड़ गए, स्पिरिचुअल उनकी जर्नी स्टार्ट हो गई। और फाइनली वो 1910 में उन्होंने ये सारा चीज़ें छोड़ के अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पौंडीचेरी में स्टार्ट की। जब वो अलीपुर जेल में थे, जैसा मैंने आपको बताया कि स्पिरिचुअल लाइफ की शुरुआत उनको एक विजन आया और उन्होंने ये सारा फ्रीडम फाइट वगैरह छोड़ के पौंडीचेरी में शिफ्ट हो गए, तो वो खुद बोलते थे कि जब वो जेल में थे तो उन्हें स्वयं विवेकानंद वो आए और उन्होंने उनसे स्पिरिचुअल पाथ में चलने के लिए बोला। ठीक है, तो उनका एक लाइन है कि I met with Vivekananda, he came to visit me in in my jail cell when I was sitting in peace quiet, that was a quiet moment, और वो आए और उन्होंने मुझसे बात की। मतलब उनको ऐसा लगा कि विवेकानंद खुद आके उनसे बात की और उन्होंने उनको गाइड किया कि आप एक स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट कीजिए। ठीक है, तो उन्होंने पौंडीचेरी आके एक स्पिरिचुअल प्रैक्टिस की स्टार्ट किया। शुरुआत में बहुत कम फॉलोअर थे, उसको हम इंटरनल योगा बोलते हैं। शुरुआत में एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन या एक ग्रुप था, बाद में वो बढ़ते बढ़ते और आज के टाइम में तो लाखों उनके फॉलोअर्स हैं और इंटरनल योगा के लाखों करोड़ों प्रैक्टिशनर्स हैं। ठीक है, जो इंटरनल योगा है वो जो उनकी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है बेसिकली, वो ये बोलती है कि हमें इस लाइफ में रहते हुए अपनी लाइफ को इवॉल्व करना है, ट्रांसफॉर्म करना है एक डिवाइन लाइफ में। ठीक है, तो जो स्पिरिचुअलिटी का एम सिर्फ लिबरेशन पाना नहीं है, मोक्ष पाना नहीं है, इस जीवन में रहते हुए हमें एक डिवाइन लाइफ को अचीव करना है, हमको इसी बॉडी में रहते हुए डिवाइन लाइफ को अचीव करना है, और वही इंटरनल योगा का अल्टीमेट गोल था। तो अपनी इसी प्रैक्टिस को, जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिस को आगे बढ़ाने के लिए और इन जनरल स्पिरिचुअलिटी को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने पौंडीचेरी में एक Sri Aurobindo आश्रम की स्थापना की 1926 में। वो ये उन्होंने अकेले नहीं किया, उनकी एक कोलेबरेटर थी, उनकी एक पार्टनर थी, स्पिरिचुअल गुरु थी, उनको हम प्यार से the mother बोलते हैं, बट उनका रियल नाम मीरा अल्फासा थी, वो फ्रेंच सिटीजन थी और उन्होंने इंडिया में 1914 में आई थी और फिर 1920 को पूरी तरीके से यहाँ सेटल हो गई। 1926 को ये आश्रम की स्थापना हुई, जहाँ पर स्पिरिचुअल टीचिंग और Sri Aurobindo की फिलॉसफी को पढ़ाया जाता है और पूरी दुनिया से लाखों लोग आते हैं जिनको अपनी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट करनी रहती है, वो यहाँ रहते हैं, इस आश्रम में रहते हैं और यहाँ Sri Aurobindo की फिलॉसफी को लर्न करते हैं। ठीक है, पौंडीचेरी में जो भी उन्होंने अपना समय बिताया वो स्पिरिचुअल और फिलोसफिकल परसू अपनी ग्रोथ में बिताया और अपने जो स्टूडेंट्स थे या उनके फॉलोअर्स थे उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ में मदद करने में बिताया। उनकी एक मंथली मैगजीन थी आर्या, जो अराउंड 1914 में पब्लिश होना स्टार्ट हुई थी, और उनके जो बाद के वर्क हैं या जो भी वर्क अभी मार्केट में अवेलेबल है उस कहीं ना कहीं इस मैगजीन से ही प्रभावित हैं या उसी मैगजीन के आर्टिकल से कंपाइल हुए हैं। तो कुछ वर्क हैं उनके जो मैं यहाँ पर सबको बताना चाहूँगा। जो उनका सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है वो है आपका the life divine, the synthesis of yoga, essays on the Gita, the secret of the Vedas, hymns to the mystic fire, the Upanishads, the human cycle, the ideal of human unity and the future poetry. ये सारे वर्क उनके पब्लिश हुए थे इस दौरान। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं इनर योगा की। इनर योगा का जो डिस्क्रिप्शन है या उसका जो मेंशन है वो उनकी दो इंपॉर्टेंट वर्क में, the life divine और the synthesis of yoga. ये एक योगिक प्रैक्टिस है, बट अगर मैं बोलता हूँ योगिक प्रैक्टिस तो आप ये मत सोचिए कि सिर्फ फिजिकली हम कोई योगा कर रहे हैं। ये एक holistic, comprehensive, uh, step by step process है जिससे आप इस स्पिरिचुअल जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो और इवोल्यूशन का पार्ट बन सकते हो। Sri Aurobindo बोलते हैं कि ये जो वर्ल्ड है या वर्ल्डली ऑब्जेक्ट्स हैं, वर्ल्ड के सारे क्रिएशंस हैं, वो परम ब्रह्मा, जो डिवाइन ब्रह्मा है, उसके एक्सप्रेशंस हैं या उसके मैनिफेस्टेशंस हैं। हम सारे ब्रह्मा का ही पार्ट है जो ब्रह्मा के फिजिकल मैनिफेस्टेशन में इस वर्ल्ड में है, और जो भी चीज़ें यहाँ हो रही हैं इस वर्ल्ड में, तो पहली चीज़ है कि फिजिकल वर्ल्ड एक रियलिटी है, मैनिफेस्टेशन ऑफ डिवाइन ब्रह्मा है, और जो भी चीज़ें इस वर्ल्ड में हो रही हैं वो ब्रह्मा की लीलाएं हैं। Creation, destruction, evolution, self realisation, ये सारी ब्रह्मा की लीलाएं हैं। जो इनर योगा का पर्पज है वो है आपकी जो करंट कॉन्शियस, हम ये एक पर्टिकुलर कॉन्शियसनेस लेवल पर हैं, लोअर कॉन्शियसनेस लेवल पर हैं, और, और मैं जब बोलता हूँ हम यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस, क्योंकि Sri Aurobindo उपनिषद को फॉलो करते थे, वेदास को फॉलो करते थे, और वो यूनिटी इन एवरीथिंग देखते थे। हम सारे डाइवर्सिटी हमको दिखती है, अलग-अलग सोल्स, अलग-अलग इंडिविजुअल्स दिखते हैं, पर हम जो सारी कॉन्शियसनेस है, जो इस वर्ल्ड की यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस है, वो अभी लोअर लेवल पर है और इसका इवोल्यूशन हो रहा है। ठीक है, हम बहुत अलग जर्नी करके आए हैं, और यहाँ जो इवोल्यूशन की बात हो रही है ऑब्वियसली वो डार्विन इवोल्यूशन से टोटली डिफरेंट है। उसने भी इवोल्यूशन की एक थ्योरी दी है, बट यहाँ जो Sri Aurobindo इवोल्यूशन की बात कर रहे हैं वो स्पिरिचुअल इवोल्यूशन की बात कर रहे हैं। ठीक है, और डार्विन इवोल्यूशन में उन्होंने एक बताया कि कैसे मैटर में लाइफ आई, कैसे लाइफ प्रोग्रेस हुई, बट उसका वो पर्पस नहीं बता पाए। पर्पस क्या था, क्यों ये इवोल्यूशन होना जरूरी था।
Sri Aurobindo बोलते हैं कि ये इवोल्यूशन इसलिए होना जरूरी है क्योंकि ये यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस को उस लेवल पर पहुंचना है जहां वो अपने आप को ब्रह्मा से आइडेंटिफाई कर सके, जहां उसे अपने में और ब्रह्मा में डिफरेंस ना दिखे, जहां उसे उसे अपने में और जो बाकी लोग उसमें डिफरेंस ना दिखे, और उसे जब ये मालूम चल जाए कि हम सब का जो सोर्स है वो एक ही है, हम सब एक ही हैं, यूनिटी इन डिफरेंसेस और यूनिटी इन एवरीथिंग। ठीक है, तो ये इनर योगा का जो कोर फिलॉसफी है या जो पर्पस है वो ये है हमारे इवोल्यूशन में, स्पिरिचुअल इवोल्यूशन में हमारी मदद करना। इवोल्यूशन वैसे भी होगा, अभी आप ये मत सोचिए कि इनर योगा ही एक वे है, बहुत सारे वे हैं, भक्ति योगा बहुत सारे वे हैं जिससे इवोल्यूशन हो रहा है। और इनर योगा जो है एक, एक उनके हिसाब से, Sri Aurobindo के हिसाब से एक प्रूवन वे है, एक वेल डिफाइंड वे है जहां आप स्पिरिचुअली इवॉल्व हो सकते हो और इस यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हो। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि ये जो इनर योगा की जो प्रैक्टिस है ह्यूमन इवोल्यूशन की, वो क्या है। लेकिन उससे पहले, इवोल्यूशन से पहले हमें इन्वॉल्यूशन को डिस्कस करना पड़ेगा। अभी इन्वॉल्यूशन क्या है, जैसा मैंने आपको बताया कि जो डिवाइन ब्रह्मा है उन्होंने इस फिजिकल वर्ल्ड में अपने आप को मैनिफेस्ट किया है। हम सारे डिवाइन ब्रह्मा का मैनिफेस्टेशन है, इसी को हम इन्वॉल्यूशन बोलते हैं। और जो इन्वॉल्यूशन है वो इवोल्यूशन का प्रीकर्सर है, क्योंकि डिवाइन ब्रह्मा जो है वो तो ऑमनीप्रेजेंट, ऑमनीपोटेंट, मतलब सर्व सर्वश्रेष्ठ, सर्वशक्ति वाली, शक्तिशाली और हर जगह प्रेजेंट है। उन्होंने अपने आप को लिमिट किया इस, इस मैनिफेस्टेशन में, राइट, मैटर और फॉर्म में उन्होंने अपने आप को मैनिफेस्ट किया और उन्होंने इस वर्ल्ड को अपने डिवाइन प्ले का, डिवाइन प्ले का या लीला का प्लेग्राउंड बनाया, राइट। इस वर्ल्ड के थ्रू वो अपनी लीलाएं कर रहे हैं। अभी एक क्वेश्चन आ जाएगा कि भगवान को ये सब करने की जरूरत, डिवाइन ब्रह्मा को ये सब करने की जरूरत क्या थी? आपने अपने आप को ही मैनिफेस्ट किया और उस मैनिफेस्टेशन को ही आप अपना ही ज्ञान करा रहे हो। तो इसका कोई क्लियर कट तो आंसर नहीं है, लेकिन ऐसा बोला जाता है कि भक्त के बिना भगवान नहीं होते। तो उन्होंने अपने भक्त बनाए और भक्त ने उनको पूजा और उससे वो भगवान बने। तो अगेन ये कोई जो क्रिएशन है वो तो हुआ ही है, अभी क्रिएशन का जो इवोल्यूशन है वो मैटर करता है और इनर योगा उसी इवोल्यूशन में हमारी हेल्प करता है। तो मेरे ख्याल से इन्वॉल्यूशन आपको समझ में आ गया। जो भी मैनिफेस्टेशन हो रहा है डिवाइन का, वो उसे हम बोलते हैं इन्वॉल्यूशन। क्यों? क्योंकि इन्वॉल्यूशन के बाद ही इवोल्यूशन होता है। ठीक है।